नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं कुछ Boolean Algebra की इंपॉर्टेंट Theorems, ओके, कुछ की पॉइंट्स यानी कुछ आइडेंटिटीज़ को भी हम चेक करेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको कितने पॉसिबल मिनटर्म एक्सटर्म्स हो सकते हैं या फिर मैक्सिमम पॉसिबल logic expressions कितने होते हैं वो सब देखेंगे एक पूरे डिटेल्ड मैनर में, है ना। मैं आपको कंसेप्ट के पीछे ले जाने की कोशिश करूँगा। बहरहाल चलिए शुरू करते हैं हम लोग। तो दोस्तों इससे पहले मैंने ना आप लोगों को दो चीज़ इंपॉर्टेंट बताई थी। अगर मैं कोई भी expression, ओके, मैं कोई भी expression इस तरह लिख रहा हूँ a plus B, okay, and a plus C, है ना, ये this is called P O S form, है ना, इसको हम बोलते हैं पी ओ एस फॉर्म, है ना, यानी प्रोडक्ट ऑफ सम। तो ये पी ओ एस फॉर्म है। इसको अगर मैं इसमें कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है ना, सोप फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करता हूँ, तो ये जब इसको आप सॉल्व करेंगे, है ना, तो आपके पास जो है निकल के आएगा ए प्लस बी सी, है ना। इसको ये जो टर्म निकल के आई है this is considered as the SOP, sum of product form. तो मैंने आप लोगों को बताया था सोप और पोस्ट फॉर्म के बारे में इससे पिछली लेक्चर्स में। यहाँ पर हम बस वही इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज को देखेंगे। अगर a plus B plus A plus C है, this is post form में है, तो ये सिंपली क्या होता है, this multiply by this and this multiply by this, तो you will get a plus B C, okay, एक इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है। चलिए दूसरी आइडेंटिटी की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, है ना। अगर आपके पास लिखा हुआ है ए प्लस बी सी, है ना, तो ये इसको आप किस तरह तोड़ सकते हैं, इसको दूसरी फॉर्म में भी कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस बी, है ना, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ए प्लस सी, ठीक है ना, वही चीज़ आ जाएगी। बस आइडेंटिटी को क्या कर रहे हो, इस बार आपको सोप फॉर्म गिवन था, है ना, और आपने सोप फॉर्म से आपने पोस्ट फॉर्म में इसको कन्वर्ट किया है, ठीक है। इससे एक्चुअली इसी आइडेंटिटी का इस्तेमाल करके एक बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी आती है, this is called A plus A bar B, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है, है ना। दोस्तों जब आप इस आइडेंटिटी को देखोगे, ठीक है ना, यहां पर याद रखना अगर आपके पास दो वेरिएबल्स हैं ए और बी और A plus A bar something, तो हमेशा ध्यान रखना जो भी यहाँ पे वेरिएबल है जो बार वाली टर्म है वो गायब हो जाएगी और आपका सीधा आंसर क्या निकल के आएगा दोस्त, यहाँ पर ए प्लस बी निकल के आ जाएगा, है ना। क्योंकि इसी वाली आइडेंटिटी की जो अपने अभी ये आइडेंटिटी पढ़ी थी ऊपर वाली, उसी आइडेंटिटी का इस्तेमाल इसमें होगा। A plus A bar B, जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या होगा, ए प्लस ए बार, है ना, और यहाँ पर होगा ए प्लस बी। तो ये वाली जो टर्म है this is going to be one, है ना। तो ये वाली जो चीज़ है जब प्लस करेंगे ए प्लस ए बार, तो ये तो आपको वन ही मिलेगा ना, और दूसरा मिलेगा ए प्लस बी, तो ये आपका रिजल्टेंट हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है। विश्वास मानो इंजीनियरिंग सर्विसेज के ई एन टी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा के देख लेना, ये आइडेंटिटी एक टाइम पे हर साल लगातार पूछी जाती थी इंजीनियरिंग सर्विसेज के एग्जाम में, एक टाइम पे, है ना। तो ये कितनी इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी हो सकती है इसका आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं, ठीक है।
चलिए दोस्तों अब मैं आपको कुछ Theorems की तरफ लेके चलता हूँ, ठीक है। तो देखेंगे इसमें क्या होता है दोस्तों, आपके पास तीन वेरिएबल्स का होना ज़रूरी होता है, ठीक है ना, A B plus B C plus A bar C, okay. यहाँ पर क्या होगा, तीन वेरिएबल्स आपके पास अवेलेबल होंगे और तीनों वेरिएबल्स में दो दो के पेयर्स में होंगे तीनों वेरिएबल्स, और एक वेरिएबल का कॉम्प्लीमेंट होना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो जब इसको सॉल्व करेंगे, जब इसको बाकायदा प्रूव करते हुए लाओगे, मैं प्रूफ पे नहीं जा रहा हूँ, तो जो आपके पास एक बार वाला वो होगा, है ना, जो बार वाला आपके पास जो मिन टर्म है और एक ये दूसरा बिना बार वाला जो है उसकी टर्म्स यहाँ पे आंसर में आ जाएंगी, ठीक है ना। तो ये क्या बनेगा, A B plus A bar C, ये आपका निकल के आ जाएगा, है ना। This is in SOAP form. एक टाइम पे बहुत ज़्यादा पूछी जाती थी ये आइडेंटिटीज, डायरेक्ट पूछी जाती थी। ए प्लस बी, है ना, दो दो आपके पास वेरिएबल हैं, दोनों के दोनों पेयर्स, सॉरी तीन वेरिएबल है, तीनों के तीनों पेयर्स में, और एक वेरिएबल कॉम्प्लीमेंट के साथ लिखा हुआ है। तो क्या होगा, इसके साथ जो कॉम्प्लीमेंट वाली टर्म है ना, क्योंकि ए बार प्लस ए सी है ना, या ए प्लस बी, तो इन दो, ये दो टर्म आपकी फाइनल आंसर में बचेंगी। तो आपके पास यहाँ क्या मिलेगा, यहाँ पर ए प्लस बी है ना, और दूसरी तरफ ए बार प्लस सी, ये आपके पास बचेगा, ठीक है ना। This in this is in post form, okay. तो ये कौन सी थ्योरम हो गई, और ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिर्फ Theorems को समझ लो क्या है, जब आएंगे ये डायरेक्ट यूज़ करनी है आपको, ठीक है। उसके बाद अगली थ्योरम मैं कौन सी आपको बताऊं, यहाँ पर जो है transposition theorem, okay. Trans transposition transposition theorem, okay, transposition theorem. तो ये आपके पास जो ट्रांसपोजिशन थ्योरम आई है, अब उसको देखते हैं हम लोग, ठीक है। ट्रांसपोजिशन थ्योरम में क्या करना है दोस्त आप लोगों का, जो आपके पास a plus B, ठीक है ना, और दूसरा क्या था a बार प्लस सी, तो आपके पास जो होगा वो क्या होगा, ए सी, जब इसको सॉल्व करोगे A C plus A bar B, है ना, वही चीज़ जो अभी इससे पहले बताई थी, ये multiply by this one and this multiply by this one, है ना। तो ये इस तरह हो जाएंगे, जिसको सॉल्व भी करोगे प्रूव भी करोगे तो ये निकल के आ जाएगी। This is the transposition theorem, alright. अगली थ्योरम आप लोग बेसिकली जानते होंगे अगली थ्योरम को, इसको बोलते हैं De Morgan's theorem. De Morgan's theorem क्या कहती है, change the sign break the line, okay. तो पहले क्या है, अगर A B C min term से इसके ऊपर बार दिया तो क्या होगा, हर एक वेरिएबल का कॉम्प्लीमेंट लो, इनके बीच में क्या है, यहाँ पर ये एंडिंग हो रही है, इसको और में कन्वर्ट करो, B bar plus C bar, है ना। लाइन को तोड़ोगे तो जो भी साइन है उसको चेंज करना पड़ेगा, प्लस का और है मतलब डॉट है तो एंड को और में कन्वर्ट करो और को एंड में कन्वर्ट करो, ठीक है। दूसरा देखते हैं हम लोग, ये क्या आ जाएगा, दूसरा क्या है, अगर A plus B plus C ये है तो ये किसका एंड करोगे तो क्या हो जाएगा, De Morgan's थ्योरम से break the line change the sign, है ना। इसी को बोलते हैं, इसी जो तरीका मैं बता रहा हूँ इसको मैं इसे इस तरह याद रख सकता हूँ, break the lines change the sign. अब बहुत ही काम की थ्योरम है, आपको ऑलरेडी पता भी होगा, बट कोई नहीं, मैंने आपको रिवाइज करा दिया है, ठीक है। इस तरह याद कर सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये थी जो इंपॉर्टेंट Theorems थी। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मुझे बतानी है, और इंपॉर्टेंट चीज़ में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दैट इज़ कॉल्ड, आपको कैसे पता चलेगा कि कितने, अगर आपको कुछ वेरिएबल एन वेरिएबल वो दिया हुआ है कि मान लो तीन वेरिएबल का आपको बुलियन फंक्शन दिया है, तो मैक्सिमम पॉसिबल मिन टर्म और मैक्स टर्म क्या होंगी उसमें, है ना। तो याद रखना दोस्तों, कुछ की पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि मैक्सिमम पॉसिबल पॉसिबल मिन टर्म या मैक्स टर्म कितनी होती है कि two raise to power N. मतलब आपके पास तीन वेरिएबल हैं तो मैक्सिमम मिन टर्म या मैक्स टर्म कितनी हो सकती है, two raise to power three eight, ठीक है ना। उसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं maximum maximum possible possible logic expressions कितने होंगे, आप बोलेंगे टू रेस टू की पावर टू रेस टू की पावर एन। ऑलराइट, तो अभी आप बोल सकते हैं कि सर हमें बता दीजिए प्रूव करके। दोस्तों आगे क्या करते हैं, चलो हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। फोर एक्स एंड वाई, ये दो वेरिएबल लिए हैं मैंने, एक्स और वाई, ठीक है, दो वेरिएबल आपके सामने लिए हैं। अब मैं आपसे बोलता हूँ इसके पास पॉसिबल मिनटर्म्स क्या क्या होंगे, तो क्या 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 मिनटर्म्स होंगे, दो वेरिएबल हैं तो एक्स बार वाई बार यानी जीरो बोल सकते हो आप इसे, है ना, एक्स बार वाई, ठीक है, है ना, एक्स वाई बार या एक्स वाई, ये आपके पास मिनटर्म्स आ गए। ये जीरो है, zero, this is one, this is two and this is three, ये आपके मिनटर्म्स आ गए, ठीक है ना। तो जहाँ पर आपके मैक्सिमम पॉसिबल मिनटर्म्स कितने हो गए, two raise to power N हो गए। यहाँ पर ध्यान से देखो, चार दो वेरिएबल के लिए two raise to power two करोगे तो then two raise to power two, this is going to be four, four minterms आपकी ये आ गए, है ना। चलो दूसरा दोस्त देखते हैं यहाँ पर फंक्शन कितने बना सकते हो। फंक्शन के लिए एक जीरो हो गया, एक वन हो गया आपका, है ना, एक एक्स हो गया, एक एक्स बार हो गया। सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस मैं ले रहा हूँ फंक्शंस बनाने के लिए, क्योंकि उसमें कुछ भी आ सकता है फंक्शंस में, ठीक है। वाई हो गया, वाई बार हो गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या, एक्स बार वाई बार हो गया, ठीक है। अब एक्स बार वाई हो गया, ठीक है ना, एक्स वाई बार हो गया, है ना, और एक आपका एक्स वाई हो गया, ठीक है। उसके बाद जो है अगला है X bar Y bar plus X Y हो गया एक फंक्शन, ठीक है ना, एक्स प्लस वाई हो गया अगला फंक्शन। मैं इसके सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशंस आपको बना के दिखा रहा हूँ, है ना। यहाँ पर ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर, अ, x bar plus y bar हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो एक्स बार प्लस वाई हो जाएगा plus x plus y bar हो जाएगा, है ना, और x y bar plus y bar x हो जाएगा, है ना। काउंट करो कितने हो गए फंक्शंस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, है ना। तो ये आपके सिक्सटीन फंक्शन आ गए। तो टू रेस्ट की पावर टू रेस्ट की power two that is going to be two raise to power four that is going to be sixteen only. तो आपके पास कितने टोटल फंक्शन बन गए, है ना। ये तो क्या थे आपके पास, मिन टर्म्स थे, ठीक है। और ये कितने फंक्शंस हैं आपके पास, ये आपके पास फंक्शन है, कितने फंक्शंस बना सकते हो, ठीक है, वहाँ करने के लिए। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे बोलेंगे सर ये नहीं है, हम और भी बहुत सारे मिलके बना सकते हैं। जैसे कोई बोलेगा सर मैं x bar plus y plus x y भी बना रहा हूँ फंक्शन। दोस्त अगर आप इसको देखोगे, आपने सपोज करो मुझे एक ऐसा फंक्शन दिया कि भाई सर देखो ये इसमें नहीं है, मैंने इन्हीं मिन टर्म्स का यूज़ करके ना एक फंक्शन ये भी बनाया है, लेकिन आपको ये चीज़ समझना होगा जब इसको थोड़ा खोलोगे थोड़ा सा आइडेंटिटी के साथ वाई को करोगे तो क्या निकल के आएगा, एक्स बार प्लस एक्स निकल के आएगा यहाँ पे, है ना, एक्स बार प्लस एक्स निकल के आएगा। तो ये तो वन हो गया, तो आपके पास फंक्शन क्या हो गया वाई। तो अल्टीमेटली जो आपने ढूंढा है ना ये वाला, ये क्या है वाई है, ठीक है ना, वो वाई ऑलरेडी आ चुका है। आप बोल सकते हो सर मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ x plus x bar y, है ना, वाई बार, ये भी एक फंक्शन लिख सकता हूँ। नहीं, ये इसकी एक आइडेंटिटी मैंने अभी सबसे पहले आपको ये बताई थी ना यहाँ पे कि आपके पास अगर कोई भी एक वेरिएबल है और वेरिएबल के प्लस वेरिएबल का नॉट गेट दूसरे वेरिएबल के साथ है तो ये वाला गायब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ होगी, यहाँ पे ये गायब हो जाएगा और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा दोस्त, यहाँ पर एक्स प्लस वाई बार मिलेगा आपको, है ना। तो ये क्या है, रिडंडेंट है, है ना, यू मे फॉर्म, कई बार हो सकता है फॉर्म, तो ये आपको कंसीडर नहीं करने हैं दोस्त, ध्यान रखना है इस चीज़ को कि आप फंक्शन बनाते टाइम वो फंक्शन ना बना दें जो बनाने मुश्किल थे, ठीक है ना, इस तरह के फंक्शन नहीं बनाने। चलिए come back to two variables पे मैं वापस लौट के आ रहा हूँ। ये फंक्शंस मैंने आपको बताए थे। एक काम करता हूँ मैं आपको कुछ और सिखाता हूँ यहाँ पे, है ना, इसको मिटा देते हैं हम लोग, कुछ और अच्छी सी चीज़ सिखाता हूँ मैं। आपके पास दो वेरिएबल थे, है ना, दो वेरिएबल थे और दो वेरिएबल में आपने कितने, चार मिन टर्म्स लिखे, फोर मिन टर्म्स आपको मिले, है ना। यहाँ पे मैं m naught, m one, m two और एम थ्री, तीन फंक्शंस मैंने डाल दिए यहाँ पे, ठीक है ना। इसको अगर आप, आपको याद हो, ये इस तरह की जो थ्योरम होती है x plus one binomial theorem, x plus टू प्लस ऐसे करके एक्स सी एक्स। ये बाइनोमियल थ्योरम क्या बोलती है, two raise to power x होगा इसका। वही चीज़ आपके पास चार मिन टर्म अवेलेबल हैं और इन चार मिन टर्म्स में से आपको निकालना है फंक्शन बनाने के लिए कितने फंक्शन बन सकते हैं, ठीक है ना। तो एक तो ये भी था जो पहला वाला ही था, यहाँ पे चार थे, चारों में से हमने एक भी नहीं लिया, है ना। एक्स सी जीरो है ना, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, चार फंक्शन से लिख सकता हूँ, एक्स की जगह फोर, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास चार मिन टर्म है। एक्स सी जीरो चार में से, दूसरे में क्या किया मैंने, चार में से एक ले लिया, कॉम्बिनेशन बना लिया, फिर चार में से मैंने दो का ले लिया, इसी तरह चार में से मैंने तीन का ले लिया, फिर एक बार गया चार में से चार का ले लिया, है ना। ये आपका वन आएगा, फोर में से फोर का कॉम्बिनेशन ले लूँगा, तो ये कितना बनेगा आपका two raise to power four binomial theorem से, two raise to power four equal to two raise to power two, है ना। दिस इज कॉल्ड वेरिएबल, इसको वेरिएबल में कन्वर्ट कर दीजिए, तो आपके पास क्या निकल के आएगा, two into two raise to power n, है ना। ये क्या निकल के आया आपके पास, कितने मैक्सिमम फंक्शन हो सकते हैं, है ना, मैक्सिमम नंबर ऑफ फंक्शन, इसका डेरिवेशन है जो आपने यहाँ पे पढ़ा था, जो पे मैंने आपको बताया था कि मैक्सिमम पॉसिबल logical expressions कितने होते हैं, two raise to power two raise to power n होते हैं, है ना। समझ में आ गया आप लोगों को। चलिए दोस्तों।